Hello friends, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पीएनबी स्टॉक के ऊपर। दोस्तों पीएनबी के स्टॉक में आज एक गैप डाउन खुला, क्योंकि दोस्तों आज आप कह सकते हैं कि निफ्टी मिड कैप इंडेक्स में काफ़ी ज़्यादा गिरावट थी, जिसके कारण पीएनबी के स्टॉक में भी आज दोस्तों गिरावट का माहौल रहा। स्टॉक लेकिन दोस्तों एंड में एक अच्छी रैपिड रिकवरी करके आया। आप देख सकते हैं लगभग छत्तीस रुपये साठ पैसे, छत्तीस रुपये चालीस पैसे के लेवल से स्टॉक में रिकवरी आई, जो कि सैंतीस रुपये पंद्रह पैसे पर आप कह सकते हैं कि स्टॉक आ गया। स्टॉक दोस्तों अपने अहम सपोर्ट को टच करके एक बाउंस बैक दिखाया और लगभग दोस्तों आप कह सकते हैं कि, अ, डेढ़ से दो प्रतिशत की रिकवरी इसके लो से देखने को मिली है। जानेंगे दोस्तों क्या होंगे पीएनबी के स्टॉक के कल के इंट्राडे टारगेट्स, जो कि इकतीस दिसंबर के इंट्राडे टारगेट्स होंगे। स्टॉप लॉस पता करेंगे और रेजिस्टेंस पर बात करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर फ्रेंड्स पीएनबी की वॉल्यूम्स की बात करें तो आज काफ़ी अच्छी वॉल्यूम हुई है। लगभग 70 मिलियन की दोस्तों वॉल्यूम देखी गई है पीएनबी के स्टॉक में, जो कि वॉल्यूम दोस्तों लगभग 30 से 40 मिलियन के आसपास हुआ करती थी, वो आज 70 मिलियन की वॉल्यूम देखी गई है। आप कह सकते हैं कि डबल, आप कह सकते हैं कि वॉल्यूम जो कि अपन को कल के सेशन में देखने को मिली उससे डबल वॉल्यूम देखी गई है। प्लस डिलीवरी परसेंटेज भी अच्छा है, लोगों ने लोअर लेवल्स पर अच्छे से बाइंग करी है पीएनबी के स्टॉक में। आप देख सकते हैं कि रैपिड रिकवरी पीएनबी के स्टॉक में देखने को मिल रही है। और दोस्तों ये सबसे करेक्ट टाइम होगा पीएनबी के स्टॉक को बाय करने का, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा आप कह सकते हैं कि ओवरसोल्ड जोन में आ गया है स्टॉक। लगभग पैंतालीस छियालीस रुपए के लेवल से सैंतीस रुपए के लेवल पर आ गया है। फिर दोस्तों आई थिंक सो ये पैंतीस पैंतालीस रुपए तक के लेवल छुएगा, क्योंकि दोस्तों ये इसका अहम सपोर्ट लेवल है जो कि छत्तीस रुपए का है। वहां से स्टॉक बार बार बाउंस बैक दिखा रहा है। छ-, छत्तीस रुपए से आज कह सकते हैं कि सैंतीस रुपए आया है। दोस्तों आप चलते हैं इंट्राडे चार्ट्स पर और कल के टारगेट्स की चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स अपन पीएनबी के इंट्राडे चार्ट्स पर आ गए हैं। आप देख सकते हैं स्टॉक बिल्कुल आप कह सकते हैं कि आज लो बनाया। अगर आपका आज का लो देखें तो आज का लो छत्तीस रुपये पचपन पैसे था। छत्तीस रुपये पचपन पैसे पर आज स्टॉक ने कंसोलिडेट किया और फिर अचानक से तेजी दिखाई, जो कि लगभग ढाई से तीन बजे के बीच में थी। और इधर तो दोस्तों इन ग्रीन दिखा रहा है, लेकिन स्टॉक पंद्रह पैसे इधर से नीचे है। सैंतीस रुपये पंद्रह पैसे पर दोस्तों स्टॉक में क्लोजिंग आई है। आप कह सकते हैं कि एंड में इतनी खतरनाक दोस्तों रिकवरी देखी गई है स्टॉक में। और I think दोस्तों ये रिकवरी कल के ट्रेडिंग सेशन में कंटिन्यू होगी और स्टॉक लगभग अड़तीस रुपये तक के लेवल्स आपको कल के ट्रेडिंग सेशन में दिखा सकता है। अगर दोस्तों आज की बात करें तो आज दोस्तों निफ्टी पीएसयू बैंक काफ़ी ज़्यादा गिरावट में था, निफ्टी बैंक वो भी ज़्यादा गिरावट में था। आज आप कह सकते हैं कि निफ्टी और सेंसेक्स अच्छा कामकाज कर रहे थे, लेकिन ये दोनों पॉकेट्स में आप कह सकते हैं कि ज़्यादा गिरावट थी। प्लस निफ्टी पीएसयू बैंक भी बिल्कुल साइडवेज कामकाज कर रहा था, जिसके कारण आप देख सकते हैं सारे पीएसयू बैंक हो जाए। अगर आप इधर देखें तो bank of Baroda, bank of India, SBI, सारे इन बैंकिंग सेक्टर्स में गिरावट देखी गई है, लेकिन आप कह सकते हैं कि लोअर लेवल से अच्छी रिकवरी है। इन स्टॉक सब स्टॉक्स में दोस्तों लगभग दो दो परसेंट की गिरावट हो गई थी, लेकिन फिर अचानक से एक रिकवरी आई, जिसके कारण आप देख सकते हैं स्टॉक में बिल्कुल आप कह सकते हैं नो गेन नो लॉस पे कामकाज हुआ है। और अगर कल की लेवल्स की बात करें तो दोस्तों कल आपको एक लेवल देखना होगा जो कि अड़तीस रुपये का है। अगर अड़तीस रुपये का लेवल क्रॉस होगा तो लगभग आपको इंट्राडे के अंदर अंदर अड़तीस रुपये पचास पैसे तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं, जो कि लगभग दोस्तों एक रुपये पंद्रह पैसे, एक रुपये बीस पैसे का मूवमेंट है दोस्तों। अगर दोस्तों स्टॉप लॉस की बात करें तो स्टॉप लॉस दोस्तों आपको अब अब रखना है, स्ट्रेट रखना है सैंतीस रुपये का, पंद्रह पैसे का ही स्टॉप लॉस दे रहा हूँ दोस्तों। उससे अगर थोड़ा और अपन नीचे लो छत्तीस रुपये पचास पैसे का, ये दोनों बहुत अहम स्टॉप लॉस होने वाले हैं दोस्तों। अगर इसके नीचे स्टॉक जाता है तो और दोस्तों आप कह सकते हैं कि आप गिरावट बन सकती है, लेकिन छत्तीस रुपये का इसका बहुत अहम सपोर्ट भी आता है दोस्तों, वहाँ से स्टॉक ने कई बार बाउंस बैक दिया है। अगर पाँच दिन के चार्ट की बात करें तो आप कह सकते हैं कि लगभग छत्तीस रुपये पचास पैसे से इसने एक तेज़ी दिखाई, फिर दोस्तों ये छत्तीस रुपये पचास पैसे आया और आज फिर दोस्तों इसने तेज़ी दिखाई, यानी आई थिंक दोस्तों ये स्टॉक ने बॉटम बना लिया है जो कि छत्तीस रुपये पचास पैसे का है। छत्तीस रुपये पचास पैसे का अहम बॉटम बना लिया स्टॉक ने। ये स्टॉक इस बॉटम को रिस्पेक्ट कर रहा है और वहां से एक बाउंस बैक दिखा रहा है, यानी कि दोस्तों स्टॉक इस लेवल के नीचे नहीं आना चाहिए। अगर इस लेवल के नीचे आता है तो और गिरावट बन सकती है। बट दोस्तों I think PNB अब ओवरसोल्ड जोन में आ गए, अब पीएनबी में पुल बैक्स आएंगे और स्टॉक दोस्तों कुछ छः से तीन से चार महीने के अंदर अंदर पैंतालीस रुपये के लेवल्स भी छू सकता है। क्योंकि दोस्तों अगर इसका फिफ्टी टू वीक हाई की बात करें तो फिफ्टी टू वीक हाई अड़तालीस रुपये का है। आप इधर देख सकते हो दोस्तों गौर करके फोर्टी एट रुपीज़ का फिफ्टी टू वीक हाई है। फोर्टी एट रुपीज़ से दोस्तों स्टॉक में करेक्शन आया। अगर दोस्तों आज से आप एक ईयर टू डेट की बात करें तो मात्र सात परसेंट का रिटर्न दिया स्टॉक ने। जी हाँ दोस्तों, मात्र सात परसेंट का। अगर आप बाकी के स्टॉक्स देखेंगे तो लगभग पच्चीस तीस परसेंट का तो मिनिमम हर स्टॉक में मिला ही है, लेकिन पीएनबी के स्टॉक में मात्र सात परसेंट का रिटर्न आया। अंडरडॉग रहा है दोस्तों ये स्टॉक। फिर दोस्तों आई थिंक ये स्टॉक तेजी करेगा और सबको चौंकाएगा और फिर पैंतालीस रुपए के लेवल्स आपको आसानी से देखने को मिल जाएंगे पीएनबी के स्टॉक में, क्योंकि अच्छे फाइनेंशियल है कंपनी के, कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है और भी दोस्तों इसमें डेवलपमेंट्स होते रहते हैं, अब क्रेडिट रेटिंग बढ़ती रहती है। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा स्टॉक है लॉन्ग टर्म के हिसाब से। दोस्तों पचास रुपये के टारगेट्स भी आप अगले टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा टारगेट, काफ़ी अच्छी कंपनी है, धीरे धीरे प्रॉफिट मेकिंग भी कर रही है, प्रॉफिट भी अच्छा ला रही है। बस दोस्तों ये कैश ऑन हैंड में थोड़ी सी दिक्कत है, वो भी दोस्तों आई थिंक रिजॉल्व हो जाएगी। प्लस बजट में भी काफ़ी ज़्यादा फोकस में रहते हैं सारे पीएसयू स्टॉक्स। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर आपको बाइंग करनी है तो आप इस लेवल पर बाइंग कर सकते हैं। छत्तीस रुपये पचास पैसे का आप स्टॉप लॉस लेके चले। और दोस्तों अपसाइड में दोस्तों आपको उनचालीस से चालीस रुपये के लेवल्स एक हफ्ते के अंदर अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों।